Hello everyone, you are welcome to class. और आज हम बात करने वाले हैं गंगा नदी में मिलने वाली प्रमुख नदियाँ। तो इसके लिए जो ट्रिक आप लोग यूज कर सकते हैं वो है आपका यशोदा को रामशाह कंगन चाहिए। तो यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान आप लोगों को रखना है कि यशोदा को रामशाह कंगन चाहिए, तो कौन-कौन सी इसमें नदियाँ आ जाती हैं उन्हें एक बार देख लेते हैं। आगे है आप लोगों का यमुना, ठीक है, यशोदा, तो यशोदा में आप लोगों का क्या हो गया, आ, यमुना हो गया, सोन हो गया, दामोदर हो गया, को कोसी हो गया, नेपाल में सप्तकोशी और बिहार का शोक भी इसको कहा जाता है, नेपाल में इसको सप्तकोशी कहा जाता है, ठीक है। उसके आगे है रामशाह, तो रामगंगा हो गया, महानंदा और शाह शारदा और क करनाली, घाघरा, कोरियाला, तो करनाली को घाघरा या कोरियाला भी कहा जाता है, ये बात आप लोगों को याद रखना है। गन से, ठीक है, तो गंडक हो गया, नेपाल में इसको शालिग्राम माना जाता है और शालिग्राम जो भगवान हैं एक पत्थर, गोल पत्थर के रूप में होते हैं, तो उन्हें शालिग्राम भगवान माना जाता है। मैदानी भागों में इनको नारायणी, नारायणी भी कहा जाता है। चाहिए क्या है, साइलेंट वर्ड है। तो आप लोग यशोदा को रामसा शाह कंगन चाहिए, तो इस तरह से आप लोगों को याद इसे रखना है। अब उसके बाद आ जाते हैं यहाँ पर मैप में, और मैप आप लोग डाउनलोड भी कर सकते हैं इस तरह से, आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं मैप में इसको। नीचे चलते हैं और जो नदियां हैं और उनका जो उद्गम है, ठीक है, और जो उनकी लंबाई है वो पूछी जाती है। तो यहाँ पे जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो है आपकी गंगा, और इसको 2525 से आप लोग याद रख सकते हैं। गंगोत्री से ये नदी निकलती है, तो गंगा का गंगोत्री ये तो कोई बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट तो कहेंगे कि इम्पोर्टेंट है, लेकिन आप लोगों का क्या है, आ, हम कहें कि याद हो जाती है। अब है आप लोगों का घाघरा। घाघरा क्या है, माप चाचुंगो हिमनद से, तो माप चाचुंगो आप बोलें घाघरा का माप, जैसे आपने घाघरा बनाया, ठीक है, और घाघरा का जो क्या है माप, तो कितने माप का घाघरा बनाना है, इस तरह से है। और गंडक है नेपाल, तो आपको इस तरह से याद करना है गंदा नेपाल, लेकिन बस ये सिर्फ याद करने के लिए आप लोगों को रखना है कि गंडक नेपाल, तो गंडा गंडा नेपाल। और इसके बाद है आपको रामगंगा। रामगंगा हम सभी को, अगर आप उत्तराखंड से रिलेटेड है तो आप लोगों को पता ही होगा कि गढ़वाल की पहाड़ियों से। उसके बाद आता है सरयू। सरयू कहाँ जाके मिलती है, आप लोगों को इस तरह का नाम मिलम, सरयू मिलम ग्लेशियर, और जाके ये मिलती है आगे घाघरा में। महानंदा, महानंदा दार्जिलिंग की पहाड़ियों से। कोसा, कोसी गोसाई, अब जैसे नाम रखेंगे ना आप, कि जैसे हमने रख दिया कि कोसी, कोसी गोसाई, ठीक है, कोसी गोसाई, कोसी गोसाई हो गया। और यमुना तो यमुनोत्री से निकलती है, गंगा गंगोत्री से निकलता है। और आप लोगों को याद याद करना है कि आ, चंबल, ठीक है, तो कंबल लेके महू को जाना है पाव खाने के लिए, इस तरह से आप लोग करेंगे, ठीक है। कंबल पहन के महू को जाना है पाव खाने के लिए, तो याद हो जाएगी आप लोगों को। बेत, बेत आप लोगों को पता होगा कि बेत मीन्स होता है डंडा। तो बेत क्या है, विंध्याचल पर्वत। तो विंध्याचल पर्वत पर अगर आप जाएंगे तो आप लोगों को याद होगा कि बेत क्या है, सबसे अच्छी जो बेत मिलती है विंध्याचल पर्वत से मिलती है, तो ये आप लोगों को याद रखना है। उसके है आपका सिंध, सिंध लटेरी ताल, विदिशा जिला लटेरी, ठीक है, तो लाटी सिंध, लाटी सिंध, इस तरह से। कैमूर केन, ठीक है, कैमूर केन, केन कैमूर, तो केन नदी वहाँ से निकलती है। और अमरकंटक में आप लोगों को सोना मिलता है, अमरकंटक में क्या है, सोना मिलता है। उसके बाद है आप लोगों का सहारनपुर में शिवालिक श्रेणी से हिंदन नदी निकलती है। तो इनमें से जो चीज़ें आप लोगों को याद हो जाएंगी ऑलरेडी अगर आप एक दो बार करेंगे, और आप लोग जो प्रैक्टिस करेंगे तो उसे फटाफट आप लोग प्रैक्टिस किया कीजिए, बहुत ज़्यादा नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे आप लोगों ने लिखा कि गंगा, अच्छा गंगोत्री से घाघरा के हमने नाप ली थी, गंदा क्या था, नेपाल था, रामगंगा हमें पता है गढ़वाल से है। सीधे सीधे चलिए सरयू, ठीक है, सरयू मिलाम मिलने जाती है, ठीक है, सरयू मिलने जाती है नेपाल। इस तरह से महानंदा दार्जिलिंग, दार्जिलिंग महानंदा कोसी गोसाई, ये तो नाम हो गया आप लोगों को कोसी गोसाई, ठीक है। यमुनोत्री तो पता ही है। चंबल, ठीक है, चंबल वाला थोड़ा सा लंबी कहानी है। चंबल आपका महू को जाना है पाव खाने के लिए। बेंत जो मिलती थी वो कहाँ मिलती है, विंध्याचल में मिलती है। सिंध लटेरी लेटी है। इस तरह से आप लोग कर सकते हैं। अब बात आती है कि गंगा की जो सहायक नदियां हैं उन्हें हम कैसे याद रखें। तो ऊपर भी हम लोगों ने देखी थी, हमने याद कर ली है। तो ये आप लोगों का एक शॉर्टकट है जो कि गंगा की सहायक नदियां जो इम्पोर्टेंट है आप लोगों की। ऊपर जो मैंने आप लोगों को बताया है थोड़ा ज़्यादा डिटेल में है, आप लोग इन्हें याद कर सकते हैं साथ के लिए कि जैसे यमुना और गोमती घाघरा पहनकर सोन को कर्मराग सिखाती हैं। तो आप लोग कर सकते हैं इसको कि जैसे यमुना आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये तो यमुना, गोमती, घाघरा, सोन, कोसी, कर्मनाशा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आ, उसके साथ में आपका रामगंगा और गंडक, तो वो सारी चीज़ें आप लोगों को याद आ गया होगा कि घाघरा जो है, घाघरा का नाप, इस तरह से आप लोगों को गंगा नेपाल, रामगंगा गढ़वाल, इस तरह से आप लोगों को चीज़ें याद हो चुकी होंगी। और होपफुली कि 50% तो याद हो गया होगा, बाकी आप लोग और प्रैक्टिस कर सकते हैं इन चीज़ों को और आप लोगों को जल्दी से ये सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। अब बात आती है कि गंगा नदी के जो किनारे हैं उनके लिए जो ट्रिक है वो क्या है। तो आप लोग लेंगे का बाप हवाई वेग से भा-, भागा। तो आप किसी भी तरह से आप सिंपली बोल सकते हैं कि जैसे, अ, जो प्रमुख नगर का बाप किसी तरीके से आपको ऐड करना है, ठीक है। का से का बाप हवाई वेग से भागा, तो का से कानपुर हो गया, बा से बक्सर और प से पटना, ह से हरिद्वार, वाराणसी, इलाहाबाद, फिर बेगूसराय और से साहिबगंज और फिर लास्ट है आपका भागलपुर। तो इतने आप लोगों को इजीली ये सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। आप लोगों को क्या करना है कि जैसे मैंने 50 बार आप लोगों को बताया है कि, अ, कई लोग क्या कर रहे हैं कि इन्हीं को लिख रहे हैं, बहुत अच्छी हैंडराइटिंग में लिखने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा नहीं करना आप लोगों को। आपको क्या करना है कि फटाफट अपना पेन उठाइए, लिखिए का बाप हवाई वेग से भागा। अब का से कानपुर, बा से इस तरह से आपका बक्सर, पटना, हरिद्वार, वाराणसी और लिख दिया आप लोगों ने। फिर दू-, दूसरी बार फिर वही लिखिए, फिर तीसरी बार वही लिखिए। आप इसे फटाफट लिखेंगे आप लोगों को ये सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। फिर क्या होगा कि आप बिना देखे भी चीज़ों को फटाफट रिवीजन कर सकते हैं। अब कुछ फैक्ट हैं वो हम लोग बात करते हैं कि अगर गंगा नदी की बात करें तो ये ऑलरेडी ये हम उत्तराखंड में सारा पढ़ चुके हैं, लेकिन फिर भी हम इसे एक बार देख लेते हैं। भागीरथी नदी जो है वो गंगोत्री हिमनद और गोमुख नाम की जगह से निकलती है। गंगोत्री तो क्या है, हिमनद है, गोमुख क्या है, नाम है जगह का। अलकनंदा नदी बद्रीनाथ के पास सतोपंथ ग्लेशियर से निकलती है। अलकनंदा कहाँ से निकलती है, सतोपंथ ग्लेशियर से। देवप्रयाग में अलकनंदा और भागीरथी, भागीरथी नदी जो है वो दोनों मिलती हैं और वहाँ से ये क्या बन, बनती है, गंगा नदी। देवप्रयाग से पहले अलकनंदा में पंच प्रयागों सभी उत्तराखंड में अलग-अलग नदियां मिलती हैं। तो अब देखें पंच प्रयाग हमें पता ही है कि कौन-कौन से हैं। तो विष्णु, नंद, कर्ण, रुद्र और देव। तो ये इसके लिए मैं आप लोगों को उत्तराखंड वाले में फॉर्मूला भी बता चुका हूँ, तो यहाँ रिपीट करना जरूरी नहीं है। अलकनंदा, धौली, तो यहाँ तो आप लोगों को पूरा है क्या, अलकनंदा तो विष्णु, धौली, नंद, नंदाकिनी, कर्ण का पिंड, रुद्र का मंदाकिनी और देव का भागीरथी। तो भागीरथी देव, मंदाकिनी रुद्र और पिंडर कर्ण और नंद नंदाकिनी और धौली विष्णु। इस, इसको याद कर लीजिए। यमुनोत्री हिमनद से गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी यमुना निकलती है। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि गंगा नदी की जो सबसे बड़ी सहायक नदी है वो कौन सी है, यमुना है। ये इलाहाबाद में प्रयाग में जाकर गंगा से मिलती है। गंगा भारत की सबसे बड़ी नदी है, 25 25 किलोमीटर, आप लोगों को याद रखना है।
कानपुर, बनारस ये गंगा की नदी आ, का बाप हवाई हवाई वेग से भागा, ये आप लोगों को ये याद हो गया होगा। उसके अलावा क्या है, हरिद्वार जो है मैदानी क्षेत्रों में आती है। सबसे पहले जो है हरिद्वार में पहुंचकर मैदानी क्षेत्रों में गंगा आती है। पश्चिम बंगाल में गंगा नदी दो भागों में बढ़ जाती है। ध्यान रखिए, पश्चिम बंगाल में क्या बन जाती है, दो भागों में बढ़ जाती है। एक को हुगली नदी से जाना जाता है और फिर ये आगे चलकर बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। दूसरा भाग बांग्लादेश में प्रवेश करता है और वहाँ उसे पद्मा के नाम से जाना जाता है। तो हुगली और पद्मा दोनों के दोनों किसका है पार्ट, गंगा के पार्ट हैं, ये आप लोगों को याद रखना है। वहीं दूसरी तरफ अगर ब्रह्मपुत्र नदी भी बांग्लादेश में प्रवेश करती है, यहाँ इसे जमुना नाम से माना जाता है। तो ये ब्रह्मपुत्र का नाम क्या हो जाता है आगे जाके, यम जमुना हो जाता है, यमुना नहीं जमुना, ठीक है। तो गंगा और जमुना ब्रह्मपुत्र बांग्लादेश में मिल जाती है और मिलने के बाद इन्हें पद्मा नदी भी कहा जाता है। बांग्लादेश में ही मेघना नदी पद्मा नदी में चांदपुर जिला में मिलती है। तो जो मेघना नदी है वो भी वहीं पर आप लोगों को जो है पद्मा नदी में मिल जाती है। जब आप लोगों की दोनों ब्रह्मपुत्र और गंगा नदी मिलकर पद्मा बन जाती है, उसके बाद मेघना भी उसमें आकर मिल जाती है। और आगे चलकर इस पूरी नदी को क्या कहा जाता है, मेघना नदी कहा जाता है। और फाइनली ये क्या होती है, बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है मेघना बनकर। यहीं पर ये विश्व का सबसे बड़ा नदी डेल्टा बनाती है, ये आप लोगों को याद रखना है। सुंदरवन डेल्टा जो बनता है वो यहीं पर बनता है। गंगा नदी भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरती है। पहला आप लोगों का उत्तराखंड, दूसरा उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में सबसे लंबी ये बहती है, फिर बिहार, फिर झारखंड, झारखंड में सबसे कम लंबाई में है, और फिर उसके बाद आता है आप लोगों का पश्चिम बंगाल। गंगा की सहायक नदियों में हम ऑलरेडी दो तीन चीज़ें देख सकते हैं, देख चुके हैं। तो आप लोगों को ये याद रखना कि देखिए नीचे की तरफ आप देखेंगे गंगा नदी है, गंगा नदी में आप लोगों का नीचे आ गया आपकी टॉन्स, ये सोन और यहाँ पे यमुना, और यमुना से बाकी चीज़ें आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ऊपर क्या है, रामगंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी। और घाघरा, गंडक, कोसी ये तीनों क्या है आप लोगों के नेपाल से आती हैं, महानंदा अलग है। तो आप लोग ये जो है आ, ये मैंने इसलिए कलेक्शन किया है क्योंकि यहाँ से जब हम पिक्चराइजेशन करते हैं किसी चीज़ का, तो नेपाल से आने वाली नदियाँ जब आपने ऐसे पिक्चराइजेशन किया होगा तो आप लोगों को ऑलरेडी याद हो जाएंगी चीज़ें। तो ये पूरा जो आप लोगों की पीडीएफ है गंगा से रिलेटेड जितने क्वेश्चंस आते हैं लगभग उसमें 99% आपके कवर होते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।